दोस्तो दिवाली आ रही है तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चार तरीके के एकदम जटपट बनने वाले और बहुत इस्वादिश लड़ू की रेसिपी इसमें मैंने बिल्कुल कम इंग्रेडियंट्स के साथ अलग-अलग तरीके के लड़ू बनाना आपको बताया है और उमीद है कि ये वीडियो आपको इस्तिवाली बहुत काम आएगी तो चलिए इस्तिवार वाली रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं जीरो शुगर ड्राइब फूट लड़ू बनाने के लिए मैंने यहाँ पर इस तरह से एक वेजटेबल शॉपर का यूज़ किया है आप चाहें तो सभी ड्राइब फूट्स को चाकु से भी कट कर सकते हैं लेकिन बारीक बारीक कट किजिएगा बहुत सादा बड़े नहीं बिल्कुल हलके हलके जैसे मीडियम साइज में हम कट करते हैं बिल्कुल उसी तरह से तो यहां पर सभी ड्राइब फूट्स को मैं इसमें डाल दूँगी और बिल्कुल फाइन सा हमेंसे चॉप करना है और अगर बाजार की मिलाबटी मिठाईयों से अगर आप बचना चाहते हैं तो यह जो लड्डू है वो आपके लिए एक दम बेस्ट आप्शन है क्योंकि इसमें हम किसी भी तरह की चीनी का भी उस नहीं कर रही है तो बिल्कुल नो कुकिंग रेसिपी है और एकदम जटपट बन कर यह तैयार हो जाती है तो यह देखिए इस तरह से एकदम मीडियम साइज में सारे ड्राइब फूट्स जो है वो मैंने कट कर लिए है प्लेट में निकाल लेंगे ताक यह मिक्सिंग करने में आसानी रहे और इसमें अब अपने आप यह जुड़ने लगेगा तो बस अब मैंने हाथों को अच्छे से धोग कर और घी से उन्हें ग्रीस कर लिया है और थोड़ा थोड़ा पोर्शन हाथों में लेकर विसकुल उसी तरह से एकदम राउंड लड्डू हम बनाएंगे छोटे-छोटे मिनी लड्डू ज तो जितने दिखने में टैम्टिंग है खाने में उससे भी जादा टेस्टी है और इतने जादा पॉस्टिक है क्योंकि हमने इसमें किसी भी तरह की कोई भी आर्टिफिशल शुगर एड्ड नहीं की है तो आप इसे जरूर बनाईए अपनी डाइट में जरूर इसे शामिल क साथ में थोड़े से फ्लेवर के लिए जैसे ही गी गरम हो जाए तब हम इसमें डालेंगे दो से तीन कुटी हुई इलाइची का पाउडर तो यहां पर इसे मैंने फ्रेश कूट लिया है साथ में डालेंगे एक कप बेसन यानि कि आधा कप घी के लिए एक कप बेसन हमें य जाता है तो यहां पर हम किसी भी तरह से तेल में से फ्राइब नहीं कर रहें बिल्कुल घर के स्टायल में और एकदम इसे बनाएंगे तो यहां पर अच्छे से बून लिया है मैंने और अब उसमें डाला है बिल्कुल दो से तीन चुट की हल्दी ताकि थोड़ा सा इसी हुई चीनी का यूज कर रही हूँ आप डारेक्ट भी यूज कर सकते हैं लेकिन उससे जो है वो फेशन में जो घी है वो जल्दी ऑबसर्ब नहीं करेगी चीनी इसलिए तीनों चीजों का अच्छे से मिक्स होना बहुत जरूरी है ताकि जब हम लड्डू को बाइंड कर अब हाथों को मैंने थोड़ा सा घी से कर लिया है और थोड़ा थोड़ा पोर्शन हाथों पे लेते हुए बिल्कुल एक्दम चोटे या मीडियम जैसे भी साइज के आपको पसंद हो बिल्कुल छोटे-छोटे हम बनाएंगी तो यह देखिए इस तरह हाथों में थोड़ा है और इस तरह हलका साइसे प्रेस करेंगी तो इसके उपर अपने आप यह सेट हो जाएगा तो देखिए करके सारे लड़ू जो है मैंने तयार कर लिये हैं तो हैना एकदम इंस्टेंट और बहुत ही मज़ेदार सी रसिपी कुछ ही मिंटों में बनके तयार हो जाती है और आप भी इस पर इसे जरूर ट्राय कीजिए आपको बहुत पसंद आएगी नारियल के लड़ू बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कप सुखा नारियल तो यहां पर फ्रेश नारियल को जो सुखा हुआ नारियल होता है उसे मैंने अच्छे से पीस लिया है और इस इसको जो कलर है वो भी चेंज हो जाए थोड़ा सा और उसके बाद में जो इसका कच्छा बन न है वह भी निकल जाए आगे हम इसमें थोड़ा सा फूट कलर एड करेंगे इसलिए बहुत जादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है हमेसी बस बिल्कुल हलका सा रोस्ट करना है अब इसमें हम डालेंगे आधा कप चीनी चीनी आप अपने हिसाब से अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एड़ करें जितना भी आपको मीठा कम या जाधा पसंद हूँ मैं यहाँ पर एक कप नारिल के लिए आधा कप चीनी यूज़ कर रहे हूँ और इसे मैंने बिल्कुल फाइन पीस लिया है आप चाहें तो यहाँ पर गुड़ भी ढाल सकते हैं लेकिन उसकी चाशनी को पकाने में थोड़ा सा समय ज़ादा लगेगा तो इसलिए मैंने यहाँ पर चीनी यूज़ की है साथ ही हम इसमें डालेंगे एक फुल क्रीम बाला दूद तो यहाँ पर मैं फुल क्रीम बाला दूद यूज़ कर रही हूँ अगर आपके पास फुल क्रीम बाला दूद नहीं हो तो आप साथ में उसके थोड़ी मलाई भी आइड कर सकते हैं साथ ही मैंने थोड़ा सा food color डाला है केसर कलर का food color मैंने इसमें डाला है और इसे अच्छी से हमें पकाना है इसका जो दूद है उसे हमें अच्छी से reduce करना है नारियल के साथ में और नारियल में जो तेल है वो जैसे जैसे दूद के साथ पकेगा तो इसमें जो तेल है वो अपने आप रिलीज होता जाएगा इससे जो सभी फ्लेवर हैं वो अच्छे से एकदम कंबाइन हो जाएंगे और बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे 10 मिनिट हो गए हैं मुझे इससे चलाते हुए और ये देखे बिल्कुल इस तरह से 10 मिनिट में जो हमारा मिश्रण है एकदम ड्राय सा तयार हो गया है दूट जो है वो भी पूरी तरह रिडियोस हो गया है और सभी चीज़ें अच्छे से एकदम मिक्स हो गई हैं इसमें तो इस तरह से एकदम सूखा से मिश्रण हम इसका तयार करना है ये देखे बिल्कुल इस तरह से और अब हम इसे एक प्रेट में निकालकर छंडा कर लेते हैं तो साथ में मैंने थोड़ी से फिलिंग के लिए काजू बैदाम को थोड़ा सा खजूर के साथ मिक्स कर लिया है ता नारियल को मिश्रण है उसे इसके ऊपर लगाकर बिल्कुल चोटे-चोटे साइस के जैसे आपको पसंद हो इस तरह से एकदम राउंड लड्डू बनाएंगे हम इसके नारियल की लड्डू थोड़े से सॉफ्ट होते हैं तो इस तरह दोनों हाथों में इसे हलका हलका प्र इस तरह से प्रेस करके हलका सा सट कर देंगे और इसे आधे कंटे के लिए फ्रिज में जमने के लिए तो ये देखिए आधे कंटे के बाद ये अच्छे से एकदम से सेट हो गए है आपको कट कर की दिखाती हूं फिलिंग है वह भी खाने में बहुत ही जादा टेस्टी लिए हैं एक कटोरी रोस्टेट मौंग फिली दाना इसे हमें पीसना है तो यहां पर ग्राइंडिंग जार में मैंने सारी मौंग फिली को और दोनों फैकिट के जो बिस्किट्स हमने लिए थे सभी को हम डालकर एकदम फाइन सा पीस लेंगे ताकि इसमें किसी भी तरह के बाइंड कर सकें साथी में मैं डाल रही हूं दो से तीन बड़े चमज शहत क्योंकि हम इसमें कोई आर्टिफिशल शुगर नहीं एड कर रहे हैं बिस्किट में अलग से कोई भी शुगर इसमें नहीं डालेंगी और अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगी और थोड़ा- के लिए रख देते हैं तब तक हम अपनी चॉकलेट कर लेते हैं तो यहां पर मैंने 120 ग्राम चॉकलेट को अच्छे से मेल्ट कर लिया है और थोड़ी से क्रंच के लिए मैं इसमें डाल रही हूं कटे हुए काजू बादाम और खरबूजे के बीच आप अपनी मन पसंद को बना पसंद करेंगे और यहां पर नियुकर को ता लीट गोरें हैं और वार यहां बादा हैको मुमफली लगते हैं और जोब आप इसे एक बार आप आप इन्हें बनाना पसंद करेंगे तो आज की हमारी चार तरीकी की रेसिपी तैयार है इस तिवाली आप इने जरूर बनाएं साथ ही अगर आपको ये वीडियो यूसफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूले प्रूम् प्रूम्